हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टो और्गनाइज लर्निंग चैनल अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को एंट तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करें तो इस वी बzieży सेक्षाएं गैसे का पाइन जाए प्सक्राइब आपर आप ग्यालों के इसका एक जिए गया है मांई टो हमें दूसरा जिरू बताना है तो देखो वैसे तो इसका इसका अंसर होगा उप्शन नमबर अ ए अब या अनसर आया कैसे है इसका सुलिशन देखते हैं तो देखो इसको कैसे solve करेंगे पहले जो हमें polynomial दिया गया है क्या दिया गया है px is equal to x square minus 7x minus 8 अब जो zeros है वो हमने alpha और beta मान ली और उन में से 1 zero जो है वो minus 1 यानि कि alpha की value दी गई है minus 1 अब हमें पता है sum of zeros यानि कि alpha plus beta वो किसके equal होता minus b upon a यानि कि minus of b कितना है minus 7 upon a कितना है 1 ठीक है तो इसको जब solve किया तो यहाँ पे value पुट की तो यह minus 1 plus beta is equal to यह cancel out होके 7 बच जाएगा तो beta आ जाएगा 7 plus 1 is equal to 8 next question देखते है second question दिया गया हमें the sum and product of zeros of the polynomial x square minus 3 are respectively sum of product बताने हैं कौन से polynomial के इसके x square minus 3 के वो क्या क्या होंगे तो देखो वैसे इसका answer होगा 0, minus 3 यानि कि sum of zeros होगा 0 और product of zeros होगा minus 3 अब इसका solution देखते हैं तो देखो इसके लिए सबसे पहले जो हमें polynomial दिया गया है px मान लिए उसको वो कितना है x square minus 3 अब यहां से हमें पता चल गया a कितना है 1 b यहां पे देखो x का coefficient कुछ भी नहीं है यहां पे तो b 0 हो जाएगा हमारे पास और c हमारे पास कितना हो गया minus 3 अब sum of zeros का formula क्या होता minus b upon a अब b कितना है 0 upon 1 तो यह तो 0 ही हो जाएगा product of zeros क्या होता है c upon a c कितना है minus 3 upon a कितना है 1 तो इसका answer हो जाएगा minus 3 ठीक है next question देखते हैं third question है हमारे पास the zeros of the polynomial fx is equal to 4x square minus 12x plus 9 r यह polynomial दिया गया है 4x square minus 12x plus 9 इसके zeros of polynomial बताने है तो वैसे इसका answer है 3 by 2 comma 3 by 2 a option अब इसका solution देखते हैं तो देखो इसका solution क्या हो जाएगा सबसे पहले जो polynomial है fx वो क्या है 4x square minus 12x plus 9 यहाँ पर mid term को हम split करेंगे mid term में क्या आ रहा minus 12x इसकी और इसकी multiply कितनी होती है 4 9s 36 36 का हम पहले LCM ले ले लेते हैं 2 2 3 3 ठीक है अब हमें इसके ऐसे factors लेने हैं ऐसी दो numbers को multiply करना है जिसका जो product है वो तो plus का 36 आए और जिसको add या subtract करने पे minus 12 answer आए तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा 6x into 6x minus 6x into minus 6x तो इन दोनों को multiply करेंगे तो plus 36 आजाएगा और अगर इनको add करेंगे तो 6 और 6 12 लेकिन minus का तो इसलिए इसके जो factors किये हैं मिट्टम को split किया है वो यह हो जाएगा तो यह हो गया 4x square minus 6x minus 6x plus 9 अब इसको further हम जो है factors निकालते हैं इसके तो 2x यहां से common आजाएगा तो अंदर यहां पे 2x minus 3 इन दोनों में से क्या term common आजाएगी minus 3 तो यहां पे अंदर हमार पास बच जाएगा 2x minus 3 अब इसको हम क्या से लेक सकते हैं 2x minus 3 into 2x minus 3 यह दो pairs बन गए तो x की value कितनी आजाएगी जब यह 2x minus 3 को हम 0 के equal लेंगे तो x हो जाएगा 2x is equal to यहां पे पहले यह minus 3 इदर जाएगा तो 3 और फिर x is equal to 3 by 2 तो दोनों ही cases में 3 by 2 और 3 by 2 हमार पास आजाएगा ठीक है अब देखते हैं next question fourth question है हमार पास what is the quadratic polynomial whose sum and product of zeros are root 2 and 1 by 3 respectively हमें quadratic polynomial बताना है जिसका sum और product of zeros root 2 और 1 by 3 दिया गया है तो इसका solution देखते हैं तो इसका solution क्या हो जाएगा हमार पास in polynomial ax square plus bx plus c is equal to 0 यह होता है polynomial हमार पास अब sum of roots क्या होता minus b upon a वो हमें कितना given है root 2 product of roots होता है c upon a वो कितना given है 1 upon 3 तो अब यह देखो minus b upon a की जगे पे क्या दे रखा है root 2 तो अगर यहाँ पे denominator में कुछ नहीं तो इसका 1 माल लेंगे और c upon a की जगे पे दिया हुआ 1 upon 3 तो इसको हम assume कर लेते हैं कि यहाँ पे a जो है वो 1 है ठीक है तो यहाँ पे a कितना आ गया 1 तो हम अगर इसको a को 1 लेते हैं तो b हमारा कितना आ जाएगा minus root 2 और c हो जाएगा हमारा 1 by 3 ठीक है तो यह हम लिख सकते है x square minus root 2x plus 1 by 3 is equal to 0 बट अब यह हमारा linear equation नहीं है क्योंकि इस form में नहीं हो सकती तो इसको अगर यह denominator से हमें हटाना है 3 को तो हम 3 से अगर इसको उपर numerator में जो है कर देंगे multiply तो यह 3 हमारा remove हो जाएगा और अगर 3 remove हो गया तो हमारे पास तो अगर 3 से इसको multiply कर रहे है तो हम सिर्फ इसको multiply नहीं करते हैं यह पूरी equation multiply होती है हमारे पास तो इसलिए 3 से multiply हुआ तो 3x square बन गया यह minus 3 root 2x plus यह 3 से multiply होके तो 0 अब देखते हैं next question तो next question है हमारे पास question number 5 the number of zeros of the polynomial px as shown in the figure is यह figure है इसमें हमें polynomial px त्वारा जो number of zeros है वो कितनी होंगी तो देखो polynomial px की अगर बात कर रहे हैं तो इसका मतलब x-axis पे यह जो line है यह कितनी बार cut करेगी वो इसके number of zeros हो जाएंगे तो यह है हमारा x-axis और यह line जो है इस x-axis पर सिर्फ एक बार cut कर रही है ठीक है तो इसलिए हमारे number of zeros जो होंगे polynomial के वो कितने हो जाएंगे one option c इसका correct answer होगा next question देखते है sixth question यह है हमारे पास find the quadratic polynomial whose zeros are zero and root 5 हमें वो quadratic polynomial find out करना जिसके zeros हमें zero और root 5 दी गई है तो इसका solution देखते है हम तो देखो इसका क्या solution होगा एक quadratic polynomial जो है उसको अगर हम sum और product of zeros के तोर पे बात करें तो उसकी जो form होती है वो इस तरीके से लिखते हैं x-square minus यहां आता है sum of products sum of zeros यानि की alpha plus beta into x प्लस यहां आता है product of zeros यानि की alpha into beta जहां पे alpha और beta क्या है हमारे पास polynomial के roots होते है अब हमें given है question में की जो alpha है वो 0 है और beta जो है वो root 5 है तो हमारे polynomial क्या बन जाएगा यहां पे simply हमें alpha beta की values put करनी है तो यह हो गया x-square minus alpha यानि की 0 plus beta यानि की root 5 into x प्लस यहां पे alpha into beta यानि की 0 into root 5 तो यह क्या बच गया हमारे पास px क्या बच जाएगा x-square minus 0 plus root 5 तो root 5 x ही बचेगा और 0 into root 5 जीरो हो जाएगा तो यह polynomial बच जाएगे हमारे पास px is equal to x-square minus root 5 x अब देखते है next question 7th question है हमारे पास find the quadratic polynomial whose sum and product of zeros are minus root 2 and root 2 respectively हमें वो quadratic polynomial बताना है जिसका sum और product of zeros minus root 2 और root 2 दिया गया है तो इसका देखते है solution हम तो देखो इसको कैसे solve करेंगे हमें क्या given है sum of zeros यानि की minus b upon a की value कितनी दी गई है minus root 2 और product of zeros यानि की c upon a की value कितनी दी गई है हमें root 2 अब हमने assume कर लिया देखो यहाँ पे भी कुछ नहीं है तो 1 हो गया यहाँ पे भी कुछ नहीं है तो 1 हो गया यानि की यह a की value कितनी आगई हमारे पास 1 अब a 1 है b कितना हो जाएगा तो देखो यह minus b है और यह minus root 2 है तो minus minus यह minus बचा है ना minus b होता है formula में तो यह minus इसका आया हो है तो यानि की यह b की value plus का root 2 है ठीक है और c की value जो है वो हमारे पास वो भी plus का root 2 है तो इसको हम equation को ऐसे लिख सकते हैं x square क्योंकि 1 है a और b जो है वो root 2 है तो plus root 2 x और c कितना है वो भी plus root 2 है is equal to 0 तो हमारे पास जो required polynomial हो जाएगा वो कितना होगा x square plus root 2 x plus root 2 is equal to 0 ठीक है अब देखते है next question 8th question और यह last question है इस worksheet का तो यह क्या question दिया गया है find the zeros of the quadratic polynomial 4x square minus 4x minus 8 and verify the relationship between the zeros and coefficients सबसे पहले तो हमें जो है यह polynomial 4x square minus 4x minus 8 इसकी zeros निकालनी है उसके बाद हमें जो यह relationship है यह zeros or coefficient का इसको verify करना है तो इसका solution देखते है तो देखो इसमें जो सबसे पहला step होगा वो होगा हमारा zeros find out करने का तो पहले हमें क्या equation दी गई है वो है 4x square minus 4x minus 8 is equal to 0 again इसकी mid term को split करना है तो देखो 4 into 8 कितना बना 32 32 के ऐसे factors लेने हैं जिसको add या subtract करने पे minus 4 आए तो देखो 8 और 4 को हम multiply करेंगे तो 32 आएगा और देखो यह minus का 32 है क्योंकि यह minus है और यह plus है तो इन दोनों को multiply करके minus का 32 तो यह हो जाएगा और 8 में से 4 अगर जाएगे तो 4 बचेगा और अगर बड़े वाले नंबर को negative ले लेंगे तो यह भी हमारे पास minus में आएगा answer ठीक है तो इसलिए हमने इसके factor किये तो minus 8 x plus 4 x हमारे पास आगया तो इसको हम लिख सकते है 4 x square minus 8 x plus 4 x minus 8 is equal to 0 अब यहां से common ले ले लेते पहली दो terms में से 4 x को तो यहां अंदर बच जाएगा हमारे पास x minus 2 बाद वाली दो terms में से common लिया plus 4 तो यहां पे भी अंदर बचेगा x minus 2 is equal to 0 यहां पे फिर यह pairs बना लिए तो 4 x plus 4 into x minus 2 को 0 के equal अब यह 4 x plus 4 को एक बार 0 के equal रखा और फिर x minus 2 को 0 के equal रखा तो देखो यहां से 4 x plus 4 तो यहां से जब इसको 0 के equal रखा plus 4 था इदर जाएगा तो minus 4 और x is equal to minus 4 upon 4 इदर आएगा तो तो यह बच जाएगा minus 1 ठीक है और यहां से यह x minus 2 is equal to 0 यह simply minus 2 इदर जाएगा तो plus का 2 बच जाएगा तो x is equal to 2 तो first step था यह हमारा अब second step में हम क्या करेंगे 4 x square minus 4 x minus 8 यह हमाई पास equation दी गई है यहां पे अब a कितना है 4 है b कितना है minus 4 है c कितना है minus 8 है अब यहां पे simply हम values पुट करेंगे minus b upon a formula होता है ना मरपस तो minus into b कितना है minus 4 divided by a कितना है 4 इसको cancel out हो गए यह minus minus और यह cancel out होने पे 1 बच गया ऐसे ही c upon a की बात की जाए तो c कितना है minus 8 upon a कितना है 4 तो यह इसको cancel out किया तो minus का 2 बचेगा अब हमारे पास जो sum of zeros का formula होता है वो क्या होता है alpha plus beta ठीक है अब यह आया है minus 1 plus 2 is equal to अब 2 में से 1 जाएगा तो कितना बचेगा 1 और product of zeros क्या होता है alpha into beta तो alpha कितना है यह minus 1 into beta कितना है 2 तो minus 1 into 2 कितना हो जाएगा minus 2 तो अब यह देखो यह step 2 और step 3 से from step 2 and step 3 we see that जो sum of zeros है वो किसके equal आ रहा है वो हमारा minus b upon a के equal आ रहा है यह sum of zeros और minus b upon a equal है कितना आ गया 1 ऐसे ही product of zeros जो है यानि कि यह वाली जो value है और c upon a की जो value है यानि कि यह वाली जो value है यह भी equal आ रहा है यानि कि यह भी minus 2 तो यह verify भी हो गया है हमारा ठीक है यहाँ पर हमने zeros find out की step 1 में step 2 में हमने coefficients को और जो sum of zeros और product of zeros है उनको हमने verify करके दिखा दिया आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like, share, comment करें चानल को subscribe करें मिलते हैं next video में